हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आपका भाई हाजिर हो चुका है और एक न्यू वैकेंसी का अपडेट्स के साथ। आज के जो हमारे जो वैकेंसी का जो अपडेट्स निकल कर है वो torrent gas से निकल कर आ रहा है। काफ़ी अच्छा खासा वैकेंसी निकला हुआ है। मैं आपको पूरा फुल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और अप्लाई करने का प्रोसेस इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का latest technical job notification, technical related study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में अपडेट्स करता रहता है। तो इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात कर लेते हैं। अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट है और ऑल इंडिया कोई भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का बात कर लेते हैं। इसमें ITI, diploma, B-TECH सारा कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसका अप्लाई करने का प्रोसेस और कैसे अप्लाई करना है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप हमारा telegram चैनल ज्वाइन नहीं किए तो telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पे जो भी रिक्वायरमेंट निकला हुआ है, जो कैंपस रिक्वायरमेंट जो निकला हुआ है, यहाँ पे आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में देख सकते हैं। इंजीनियर्स ग्रेजुएट, जो ग्रेजुएट इंजीनियर, जो B-TECH कैंडिडेट है वो ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग पोस्ट में वो अप्लाई कर सकते हैं। जो diploma इंजीनियर से जो diploma कैंडिडेट है वो diploma इंजीनियर ट्रेनिंग DT में वो अप्लाई कर सकते हैं। जो ITI जो कैंडिडेट है, जो ITI टेक्नीशियन ट्रेड से जो किए हुए हैं वो टेक्नीशियन ट्रेनिंग पोस्ट में वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत अच्छा खासा वैकेंसी निकला हुआ है और इन पोस्ट को अभी कैसे अप्लाई करना है चलिए उसके ऊपर मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैं अपना मोबाइल या क्रोम ब्राउजर में यहाँ पे सर्च इंजन में torrent gas कैरियर लिख के सर्च कर दिया हूँ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका जो सर्च इंजन है वहाँ पे torrent gas कैरियर लिख के यहाँ पे सर्च कर लेना है। जैसे आप torrent gas लिख कैरियर लिख के सर्च करेंगे, यहाँ पे जो torrent gas का ऑफिशियल जो कैरियर वेबसाइट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आपको वहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो torrent gas का जो उसका जो ऑफिशियल जो कैरियर वेबसाइट है वो आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये torrent gas का ऑफिशियल यहाँ पे कैरियर वेबसाइट है। जैसे आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे, जैसे आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा पोजीशन अप्लाई। आप कौन से पोजीशन में यहाँ पे अप्लाई करेंगे। यहाँ पे डेजिग्नेशन में आपको क्या सिलेक्ट कर लेना है, आपका जो यहाँ पे कौन सा पोस्ट में आप अप्लाई करेंगे। अगर आप ग्रेजुएट कैंडिडेट है तो यहाँ पे आप जीटी पोस्ट में अप्लाई करेंगे। अगर आप diploma कैंडिडेट है तो डीटी पोस्ट में अप्लाई करेंगे। अगर आप ITI कैंडिडेट है तो यहाँ पे टेक्नीशियन ट्रेनिंग में यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे मैं डीटी को चूज कर लेता हूँ। डीटी को चूज करने पे करने के बाद यहाँ पे आपको जो मीडियम आपको दिखाएगा, आपको मीडियम को चूज कर लेना, मतलब आप किसके थ्रू से इस पोस्ट को अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम जॉब पोर्टल चूज कर लेते हैं। यहाँ पे जो फंक्शन देखने को मिल रहा है, जो यहाँ पे आपको फंक्शन देखने को मिल रहा है, फंक्शन को सिलेक्ट करना है। फंक्शन को सिलेक्ट करने के बाद आप कौन से मतलब पोस्ट में रहेंगे, जैसे कि यहाँ पे देखिए gas head, project, information technology, human research, यहाँ पे बहुत सारा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे एक चॉइस कर लेना है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे चॉइस कर लेता हूँ प्रोजेक्ट। जैसे कि मैं अपना प्रोजेक्ट में आपको जॉब करना चाहता हूँ तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप में आपको फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों देखने को मिल जाएगा। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस चूज कर लीजिए, नहीं तो आप यहाँ पे फ्रेशर को चॉइस कर लेना है। फिर उसके बाद में यहाँ पे आपको पर्सनल डाटा दे देना है, जैसे कि यहाँ पे अपना नेम फिल कर लीजिए, नेशनलिटी, जेंडर, यहाँ पे एज, मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको दे देना है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे यहाँ पे आपको जो प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस यहाँ पे फिल कर लेना है।
प्रेजेंट परमानेंट एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पे जो आपका जो सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे जो आपको देखने को मिल जाएगा नेक्स्ट जो आपका स्टेप रहने वाला है यहाँ पे एजुकेशन डिटेल्स, आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फिल करना है। जैसे कि आप आपका कौन से, जैसे कि ITI किए हुए हैं, diploma किए हुए हैं, आपका जितना भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसको फिल करना है। उसके बाद में यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट है तो यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री, कहाँ जॉब करते हैं, क्या पोस्ट है, उसको फिल करना है। उसको फिल करने के बाद यहाँ पे मेडिकल हिस्ट्री, आपका अगर कोई भी मेडिकल हिस्ट्री है तो यहाँ पे उसको फिल करना है। नेक्स्ट आपको जो लास्ट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अदर डिटेल्स, अगर आप कुछ भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी करते हैं तो उसको भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं। फिर आपको लास्ट में एक सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको सबमिट कर लेना है। अगर आपको फिर भी अप्लाई करने के लिए कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करिए, मैं एक अप्लाई करने का एक फुल वीडियो बना दूंगा। अगर आपको इस पोस्ट को लेकर कोई भी डाउट्स है तो मेरे को कमेंट्स बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ मेरा इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का latest technical job notification, technical related study material और interview tips आपका भाई आपके लिए इस चैनल में अपडेट्स करता रहता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you.